वेल्कम बैक टो में मार्केट अनलेस्स वीडियो, निफ्टी बैंक निफ्टी के लेवल्स देख लेते हैं, कल के लिए, कल एक वीटली एक्सपारी होने वाली है, पहले में पास ओपन है, निफ्टी 50, डेली केंडल ओपन है, यहाँ पर आप देखेंगे, आज हमें एक नगी पैटन दिखाई दिया है, 18600 से निफ्टी यहाँ पर रेजेक्ट हुआ, 500 तक की गिरावर दिखाई है, 18500 तक की बिट 500 पे कहीं न कहीं सपोर्ट लेके 35.2 बंद हुआ है, मतलब एक हमें यहाँ से रिवर्सल साइन तो दिखाई दे रहा है, यह प्रॉपर रिवर्सल नहीं उपर से रिजेक्ट हुआ है, 18600 से लेकर 650 के आसपा जहां से मार्केट में छोड़ा सा ग्याप डाउन आया, सेलिंग आई, इस जगे पर ओलरी कॉल सेलिंग करने वाले कॉल राइटर्स मार्केट में पोजिशन बना चुके है, इस लिए के एक्सपैरी के लिए, मार्केट आज नीचे गिरा, कॉल राइटर्स को पैसा मिला, थोड़ी सी प्रॉफिट बॉकिंग भी आई, और मार्केट यहां से थोड़ा सा उपर रिवर्स भी किया, इसका मतलब यह सपोर्ट बन गया, तो इस जगे पर पुट राइटर्स भी आज थोड़े बहुत तो आचुके ह तो होता क्या है, अगर कग मार्केट फिर से एक छूटी सी गैप अप ओपनिंग दिखा दिया, तो मार्केट इसी रेंज के बीच में फसार है जाएगा, पैनिक कब आएगा, जब यह पूट राइटर्स जो आट सपूट के आसपास बेच के गए होंगे, अगर मार्केट न 18,625 से लेकर 650, 18,600 से 650 का लेवल आपके लिए रहेगा एक सरजिस्टन जोन ठीक है, नीचे के सपोर्ट की बात करें, 18,500 आपके लिए 18,500 एक सपोर्ट बनावा है, जो मेन इंपॉटेंट है, अगर मार्केट में फ्लैट ओपनिंग आ रही है, और यह 18,480 को नीचे ब्रेक कर रहा है, फ्लैट ओपनिंग दे के 480 के नीचे निकल रहा है, तो सैलिंग को continue कर सकते हो, मार्केट अगर फ्लैट ओपनिंग दे रहा है, और मार्केट ऊपर निकल रहा है, तो ऊपर निकल जाने तो आपको बाय ट्रेड मिला नहीं है, क्यों बाय ट्रेड नहीं मिला, मान क चलो फ्लाइट ओपनिंग अगर इदर मिलती है और यहां से उपर जाता है 575 को नीचे ब्रेक करके नीचे गिरा है ठीक है तो यहां पर बाइग करते हो 40. उपर फिर से एक रेजिस्टन्स 575 उपर ब्रेक हुआ तो 600 फिर से रेजिस्टन्स 600 ब्रेक हुआ तो 625 फिर से रेजिस्टन्स और 650 भी रेजिस्टन्स तो हड़ दगे call writing भी पढ़ी है रेजिस्टन्स भी पढ़ा है इसलिए अगर flat opening या छोटा सा gap up मिलता है आपको buy नहीं करना चाहिए कल के दिन flat opening में अग उसके बाद में 650 को उपर दिन को जाके ब्रेक करता है 11-12 बजे 650 के उपर निकलता है 18-650 के उपर तो वहाँ पर बाइंग बन जाएगी बैट वो बाइंग में बिलकुल नहीं बनेगी अगर मार्निंग टेड मिलना है तो वह फ्लाइट ओपनिंग या छोटे से गैप डाउन में 480 के नीचे आपको सेंटेड ही मिलेगा अधरवाइस मार्केट ये 650 से लेकर 500 के बीच में ये 1500 पॉइंट के बीच में आपको साइडवेस ही दिखाई देगा एक बार ऑप्शन चाहिन भी आज डेटा एड हुआ है अथारा 500 भी हमारे लिए यहाँ पर कॉल राइटिंग है भी पड़िये तो लग रहा है 500 नीचे ब्रेक होती सेलिंग आएगी 500 पे भी हैवी कॉल राइटर कल की एक्सवारी के लिए आ चुक है पूट साइड का डेटा देखते है पूट साइड की डेटा है 1,12,000 के आसपा मतलब अभी थोड़े से 18,500 पे पूट राइटर ज्यादा चल रहे है वैं कल 480 का लेवल नीचे तोड़ता है तो ये जो पूट राइटर अभी भी बैठा है ये पैनिक में एग्जिट करेंगे और और अल्रीडी 80 लाग जो कॉल राइटर आ चु तो मैं को हुआ है कल के दिन बाइंग सेड में मत जाओ बैठा रहे है अभी हम बैंक निफ्टी को देख लेते हैं कि आप खल के लिए लेवल से इंपोर्टन होने वाले हैं बैंक निफ्टी के 15 में टाइम फ्रेम सीधा चलेंगे यहां पर आप देखेंगे बैंक निफ्टी से नीचे का सपोर्ट बनेगा 44,000 ही मालो में सपोर्ट आपका यहां पर 44,000 होने वाला है तो आपको इस 500 पॉइंट के बीच में ठेड मिलना नहीं है ठीक है अगर मार्केट यहां पर फ्लैट ओपनिंग देता है 44,200 के आसपास यह ओपन होता है मार्केट को यहां से उपर जाना है अगर मार्केट को बुलिश होना है तो पहले यहां पर एक दो गंटे टाइम स्पेंड करेगा उसके बाद में 44,300 के उपर क्रॉस करता है जो दिन को रिवर्सल आया यह हाई 44,300 दिन को ब्रेक होता है 12 बजे बाद में तो इधर से 300 तो 500 एक मुमेंटम मिलेगी 500 के उपर निकला तो 44,750 तक की भी आपको एक ओर मुमेंटम मिल जाएगी बाट अगर मार्केट मॉर्निंग में गैप आप लेके उपर निकल गया तो यह 44,500 ते लेकर 400 यह सारे रजिस्टन्स बन जाएंगे अगर मॉर्निंग में उपर चला गया और यह रजिस्टन्स लेके व आपका 43,600 का दूसरा तार्गेट बनेगा आपका 43,600 का और 600 के नीचे निकला तो और बड़ी सेलिंग प्लैन कर सकते हैं बैट मुझे लग नहीं रहा कि मॉर्निंग मॉमेंट आपको कल के दिन मिलेगा मॉर्निंग का मॉमेंट यहाँ पर साइडवेस ही हो जाएगा क्योंक इस वॉलिटाइन मार्केट है ऑप्शन सेलर ही कमाएगा बायर्स को ज्यादा मॉमेंटम मिल नहीं वाली है चलिए निफ्टी फिन को देख लेते हैं 19,500 के आसपास की क्लोजिंग में मिली है यहाँ पर भी सेलिंग आई ब्रेकडाउन आया बाइट 19,500 का लेवल एक स्ट्र निफ्टी फिन को भी हम यहाँ पर सेल कर सकते हैं वैसे कल इसका दिन रहेगा नहीं निफ्टी बैंक निफ्टी को ही यह काफी अच्छे से फॉलो करेगा वालेटिलिटी कल बनी रह सकती है मार्केट के अंदर मॉर्निंग के अंदर ट्रेंज ट्रेड मत पकड़ना अगर इस केल्पिंग में मिल जाए 1700 पॉइंट बैंक निफ्टी में 27 पॉइंट बुक कर लेना बट अगर दिन को यही ब्रेक आउट आ रहे हैं तो आपको के ट्रेते हैं तर्था एक यहीट्एर मिल सकते हैं तक्य।